नमस्कार मैं मानस मश्राओं वाली न्यूज नेशन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ जिस न्यूज क्लिक के संस्थापक को ले करके सुप्रिम कोट में कपिल सिब्बल अलग-अलग तरह से दलीले पेस कर रहे थे और अलग-अलग तरह से राय कर रहे थे और कह रहे थे कि 70 साल के हैं इसलिए न्यूज क्लिक के जो संस्थापक हैं उनको जमानत दे दी जाए लेकिन सहाब आज जो एरी और सीबियाई ने कच्चा-चिता खुला है उनके बॉस जिहां न्यूज क्लिक के बॉस को चीन से कैसे लथेड़ा है और टांग कर ले आई आई आपको दिखाएंगे कोई ब्रश्टा चार पर ईडी और सीबियाई ने लुटोरो पर जो टांडो मचा रखा है जहां इस समय सबसे ज़्यादा परेसान टुकडे टुकडे गएंगे जो राहूल गांदी और के सारे परसाइट कापिस सिब्बल सुप्रेम कोर्ट में न्यूज क्लिक के संस्थापक को चीन द्वारा हो रही फंडिंग से बचाने का प्रियास कर रहे थे आज वही सारे सबसे ज़्यादे परेजान है और पाकिस्तान चीन से पैसा लेकर देश विरुदियों में जो लोग संलिप्त हैं ऐसे में न्यूज क्लिक के साथ साथ तीस्तासी तलवार का भी नाम प्रमुक है वो तीस-तासी तरवार जो प्रधामंती नरेंद्र मोदी की सबसे बड़ी दिश्मन कॉंग्रेस की नजदी की सूनिया गांदी का हत्यार की गुद्रा गुजरा दंगों में किस तरह से प्रधामंती नरेंद्र मोदी को फसाया जाए और इसमें एक प्रमुक नाम गौतम नौलक्का का भी है आता है जिसमें राहूल गांदी से सीधे connection है इस बात को राहूल गांदी ने खुद कबुला था और यही वो गौतन लक्का है जिसने पियम मोधी की हत्या की साजिस रश्रे वाला भी अरबंडक सली है आज आपको इस दिखाएंगे कि कैसे ED ने इन सभी के चीनी बास को अपने जौल में फसाया और इस पूरे खेल में नुवियार टाइम्ज ने कैसे साथ दिया और आखिर बड़ी मचली यानि देज की विरोधियों के तीस्ता नौलक्का राउल गांदी के चीनी सर्गराओं को कैसे दबोच है इससे पहले हम आगे बढ़ें आप सभी से अन्रोथ करेंगे वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दिजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करेंगा चलते हैं खबर की तरह पे खबर ED ने आज यहाई कारवाई चीन में बैठे आकाओं प मोदी को सत्ता से हटाने के लिए देश में अलग-अलग माध्यम से सरकार के किलाप अलग-अलग तूल कित का सहारा लेकर अफवाह यानी प्रोपेगंडा फैलाया जा रहा है इस सब के बीच में प्रवर्त अनिस साले ने आनलाइन न्यूज पोर्टल न्यूज क्लिक से कि वह है फिलहास तंगाई में सिंगम के ये सम्मन पर उसके इमेल आइडियो और चीनी सरकारी चैनलों के माध्यम से बेजे गए माना जा रहा है कि एडी ने उन्हें यह दूसरी बार सम्मन जारी किया है मामले की दोजारे की से जाश शुरू हुई थी और जाश होने के बा फाउंडर है और पूर्प चेयर्मन भी है उस पर ऐसी संस्थाओं को फंडिंग करने का आरोप है जो चीनी प्रोपेगंडा को बढ़वा देती है उसे चीन की कमिनिस्ट पार्टी का समर्थक माना जाता है नेविल रासिंगम ने हावर्ड इंवस्ट्री के एकनॉमिक्स मे डिगरी लेने के बाद सौफ्ट्वर इंजिनियर के तौर पर करियर सुरू किया था साल नीस सो तिरानवे में उसने थाट वर्क्स की स्थापना की थी कमपनी साफ्ट्वर डवलेप्मेंट, साफ्ट्वर टूल्स, डवलेप्मेंट और कंसल्टिंग सर्विसेज का काम करती सिंग्णम को साल 2009 में फॉरिंड पॉलिसी मैक जीन ने टॉप 50 गलोबर तिंकर्स में सामिल किया था उसके पिता आर्ची बाल्ड बिक्रम राजा सिंग्णम स्रिलंका के प्रतिस्टित राजनीती बिग्ञान और इतिहास विद रहे अधिकारियों ने सब के बेश बताया कि इरी दोरा विदेश मंत्राले के माध्यम से समन भेज जाने के बाद सिंग्णम को हाल में उसी निजी इमेल का आईडियो और चिरी राजनेक माध्यम से समन भेजा गया माना जारा आता है कि इरी ने उन्हें यह तूसरी बार समन भेजा मामले की जाच अब चल लएए सूत्र ने बताया कि इरी ने सिंगम को धन सोधन रोक था मिनी प्यमेले के प्रावधानों के तहत नया समन जो जारी किया है अधिकार उन्हें यह भी बताया कि उन्हें नोट देकी 2023 में भारत और चीन के बीच हस्ता चरीत पारसपरिक कानून संधी के तहत यह भेजा गया है आरोपी के बयान दर्च करने के लिए जन्सी द्वारा एक कस्तानी अदालत के लेटर्स रोगेटरी यानि एलार प्राप्त करने के बाद उन्हें एक नया नोटी चारी किया गया ऐसा समझा जाता है कि इरी अमेरिका को एक एलार भेजा है जिससे उस कमपनी का विवर्ण माना गया है जिस पर कुछ अन्न ऐसे संस्ता है के अलावा न्यूज क्लिक के पंजिकृत कमपनी पीपी के न्यूज क्लिक के स्टूडियो प्राइबेट लिमिटेट को अप्रेल 2018 में 9.69 करोड रूपए धने रासी भेजने का आरूप है आपको बता दें सिंगम ने अपनी साधिक के 6 महीने बाद जो थौट वर्स कमपनी का संस्ताप पर ना किया था 1993 में उसको बेश दिया था उन्हें एक डील प्राइबेट लिक्विटी फर्म के साथ 78.5 करोड डॉलर यानि लगबक 300 करोड रूपए में बेचा था New York Times ने एक खुलासा करते हुए ना कि वो कमपनी बेचने के रादे का पर्दा पास किया था बलकि उसने यह भी बताया कि सिंगम के एजन्डे को बढ़ाने के लिए कई एजन्जियों ने मिलकर 27.27 करोड डॉलर खर्च की New York Times ने खुलासे में दावा किया गया कि सिंगम चीन की कमरिस्ट पार्टी के तताकति स्मोक लेस वार के मुख्र किरदार है सिंगम ने देहिंदू अकबार को अक्टूबर में एक व्यान जारी कर कहा था कि दिल्ली पुलिस के बिसे प्रकोष द्वरा दर्च की गए फायर में इस्तेमाल की गई भासा से पता चलता है कि वे ये दावें ने न्यूवीयाक टाइम तरह प्रकासित एक लेक में दी गई जानकारी से प्रभावित है निव्याग टाइम्स को जान बूचकन फैक्ट नहीं प्रकासिक किये गया जो मैंने उस निव्याग टाइम्स को छपने की तारिक से पहले 22 जुलाई 2030 को महाईजा कराया थी यह उसमें सिंगम ने अपने बचाओं बताया इसमें सबसे खास बात भी आपके बता दे इस पूरी मैटर की जहां निव्याग टाइम्स की एक रिपोर्ट से पहले आरूप लगाया था कि न्यूज क्लिक के बैस्विक नेटरों का हिस्सा जिसे अमेरिकी करोड़पती नेविल राइस सिंगम ने फंडिंग मिलती है इन सब में कहा जाता है कि नेविल राज सिंगं का चीनी सरकारी मीडिया मसीन के घनिश सम्मंद है इसने न्यूज क्लिक को फिर से सुरक्यों में ला दिया क्योंकि बरतमान में कथित मनी लॉर्णिंग और विदेसी फंडिंग उलंगन के लिए जाच चल लई है इन सब में New York Times में बताया था कि नेविल राज सिंगंगम एक प्रलंकाई राजनितिक बैग्यानिक उतियासकार बिकरम राजा सिंगं के बेटे है जो New York City University के Brooklyn College के राजनितिक बैग्यानिक प्रोफेशर थी नेविल राज सिंगंगम जो अप संगाई में स्थित है का एक बित्तिय नेटवर्क है जो चीनिय प्रिचार का समर्थन करता है जो सिकागो से संगाई तर दुनिया भर में फैला हुआ है New York Times की एक और रिपोर्ट के अनुसार उनने भारत में एक समझार वेफसाइट या नियूजक्लिक को बित्त पोसित किया जिसने अपनी कपरेज के चीनि के सरकार की बातों के साथ परसाजित किया बाद में दिल्ली पुलिस ने इस पर साइट पर छापा मारा New York Times की रिपोर्ट के लगाये गया जो आरोप और नेविल ड्राइस सिंगम का ये अमेरिकी चैरिटी और गैर कार लाबकारी समोहों के जुड़े हुए है और उनके एजन्डे को बढ़ावा देने के लिए काम कर रहा है इन परचार समोहों को अमेरिका गैर लाबकारी संस्ताओं के माद्यम से वित्पोसित किया जाता है जिने दान में कम से कम 275 मिलियन प्राप्टु डॉलर प्राप्टु में अब आप समझ सकते हैं कि आखिरकार ये लोग जिस तरह से देश में रह करके ही देश के खिलाप बाहर से फंडिंग ले करके उस देश के लिए प्रचारित करते हैं और ये न्यूच क्लिक का काम है और इस पैसों को तीस्ता सितलवार, गौतम नौलखा, अविसार सर्माब जैसे बड़े-बड़े पत्रकार जो अपने आपको बनते हैं उन पत्रकारों को किस तरह से बंदर बाठ हुई, उसके बाद भारक के खिलाप पूरा प्रोपगेंडा सेट किया गया कसमीर को भार से लग तक दिखाये गया, लगदाक को लग दिखाये गया और कई ऐसे चीजे की गई, जो साब तोर पर एक टूल किट के था थे, जो पूरा गया इंकाम कर रहा थे, टूल किट का हिसा बन कर, वो सीधे तोर पर चीन साद्वारा फंडट था और राहुल गांदी की विचार धारा से समर्थित था क्योंकि रहुल गांदी ने 2018-19 में एक मंच पर जब गौतन नलक्खा को गरफतार किया गया था, क्यों प्रधाबंती नरेन मोदी का और अर्बन नक्सली को अपतन नलक्खा जो प्रधाबंती नरेन मोदी की हत्या की साज़ सचरा था, तो जब गरफतारी हुई तो रहुल ने भरे मंच से कहा था, कि देश में दो विचार धारा, एक RSS की, एक गौतन नौलक्खा, अर्बन नक्सली हुआ और हम लोगों की विचार धारा है, निकि एक RSS की विचार धारा है, बाकि अर्बन नक्सली और राहुल गांदी कांग्रेस की विचार धारा है, तो समझ सकत हैं कि देश में कैसे राजनीती में इस तरह से लोग जब हैं तो देश की ब्योस्थाव में कहीं देश का विकास आखिर कैसे अब तक हो पाता अब जब सत्ता परिवर्तत हुआ है तो बहुत सारी चीज़ बदली है यही कारड है चीन से लडाई ना लड़ने के लिए साथ और पर कॉंग्रिस के रक्षा मंतरी एक एंटर्णी ने कह दिया था संसद में कि हम डवलप नहीं करेंगे बॉर्डर को चीनी बॉर्डर को अगर डवलप करेंगे तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा कहा तक होगा मने रे और लिए उजिनिस्टर के साथ बहुत बहुत धन्वाब